गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज अपन JEE MAIN के बारे में बात करेंगे, जो पेपर अपना दिया हुआ है मिड सीजन टेस्ट सीरीज के बारे में बात करते हैं। इसमें जो पहला क्वेश्चन जो अपने पास है ये एस ब्लॉक पर बेस्ड क्वेश्चन है। क्या कह रहा है बेटा ये, which of the following hydrate metal chloride give metal oxide on heating. इस चीज का याद रखना बेटा, जो आयनिक कंपाउंड्स होते हैं उनका क्या होता है, हाइड्रेशन होता है, जबकि जो कोवलेंट कंपाउंड उनका हाइड्रोलाइसिस होता है वाटर की प्रेजेंस में। तो देखिए बेटा, कैल्शियम क्लोराइड क्या है, एक आयनिक है। कैल्शियम क्लोराइड क्या है, एक आयनिक है, ठीक है। कैल्शियम क्लोराइड कैसा है, आयनिक है, जबकि बेरियम क्लोराइड भी कैसा है, आयनिक है। बेरियम क्लोराइड भी कैसा है, आयनिक है। स्ट्रोंशियम क्लोराइड कैसा होता है, ये भी आयनिक ही होता है, ठीक है। जबकि मैग्नीशियम क्लोराइड, जो मैग्नीशियम क्लोराइड है वो ये कैसे नेचर का है, कोवलेंट नेचर का है। कैसा है, कोवलेंट नेचर का है। तो इसका हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। तो हाइड्रोलाइसिस होकर पहले क्या बनेगा, इसमें MgOH का होल ट्वाइस बनेगा, जिसको अपन अगर गर्म कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं, तो ये किसमें बदल जाएगा बेटा, MgO में बदल जाएगा। किसमें बदल जाएगा, MgO में। तो अपने को ऑक्साइड कौन दे देगा, सेकंड अपना आंसर आ जाएगा, कौन सा, सेकंड, ठीक है। तो याद रखना क्योंकि कोवलेंट कंपाउंड होते हैं उनका हाइड्रोलाइसिस होता है, जबकि जो आयनिक कंपाउंड उनका हाइड्रेशन होता है। क्या होता है, हाइड्रेशन, ठीक है। तो अपना आंसर आ गया इसमें सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं, a substance which give black red flame and break down on heating give oxygen and brown gas. यहां से पता लग रहा है क्या देना है, ब्राउन गैस मिल रही है। क्या मिल रही है बेटा, ब्राउन गैस। ब्राउन गैस कौन देता है, या तो NO2, mainly तो NO2 के लिए बात करते हैं, और साथ में ब्रिक रेड कलर। तो ब्रिक रेड से अपने को पता लगता है फ्लेम टेस्ट कौन देता है, कैल्शियम। कैल्शियम क्या देता है, ब्रिक रेड कलर देता है, और ब्राउन गैस देगा तो मतलब क्या देगा, साथ में NO2 gas दे रहा है। क्या दे रहा है, NO2। NO2 क्या होना चाहिए, नाइट्रेट होना चाहिए। क्या होना चाहिए, नाइट्रेट। तो कैल्शियम नाइट्रेट होता है, उसको गर्म करने पर, उसको हीट करने पर अपने को क्या मिलेगा, calcium oxide plus NO2 plus half O2 मिलती है। क्या मिलती है, हाफ O2। ये कैसे कलर की है, ब्राउन कलर की गैस है, और ये कैसा कैल्शियम अपने को पता है ब्रिक रेड कलर देता है। तो अपना आंसर आ जाएगा कैल्शियम नाइट्रेट, आंसर आ गया अपना फोर्थ, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, कह रहे the pair of compound which can not exist together in a solution. Solution के अंदर कौन सा पेयर है वो एक साथ नहीं रहता। तो बेटा ये याद रखना आप कि एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट कभी साथ नहीं रहते, और साथ में एक बेस और एक एसिड एक साथ कभी भी साथ में नहीं रहेंगे। तो पहले ऑप्शन में अपन देखें, ये बेस है बेटा और ये क्या है, एसिड है, ये क्या दे देगा, H plus दे देगा। तो ये एसिड हो गया और ये क्या हो गया, बेस हो गया, ये दोनों कभी भी एक साथ नहीं रहेंगे। जबकि इसमें बात करें ये सॉल्ट है और ये बेस है, ये दोनों रिएक्शन नहीं करेंगे। इसमें बात करें ये सॉल्ट है और ये बेस की तरह एसिड की तरह बिहेव कर सकता है क्योंकि H पड़ा है इसमें, ठीक है, परंतु ये सो, क्या हो गया, सॉल्ट हो गया, तो ये भी कोई बात नहीं करेगा। तो इनमें बात करें ये H2 है और ये H plus देगा, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट कि NaHCO3 है, ये किससे अभिक्रिया कर दे बेटा, NaOH से अभिक्रिया कर दे तो क्या बन जाएगा, Na2CO3 बन जाएगा और साथ में क्या बन जाएगा, H2O बन जाएगा। क्या बन जाएगा, H2O बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन, ये पीरियोडिक टेबल का क्वेश्चन है। कह रहा है choose the correct order of the property, correct order of the property given below. Ionic radius के लिए बात करें तो आयनिक रेडियस ज्यादा किसकी मिलेगी अपने को, नाइट्रोजन, एंड नेगेटिव चार्ज ज्यादा है तो इसकी आयनिक रेडियस ज्यादा होगी। क्या होगी, आयनिक रेडियस ज्यादा होगी। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया क्योंकि ऑप्शन कैसे मिलता अपने को, ऐसे होता तब सही होता। दूसरी बात करें फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी, अपन बात करें नाइट्रोजन की पास P3 होता है और ऑक्सीजन के पास P4 होता है, तो इनमें बात करें किसका ज्यादा होगा, नाइट्रोजन की आईपी ज्यादा होगी किसके कंपेयर में, ऑक्सीजन के कंपेयर में। तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। बात करें second ionization energy, second ionization energy में अपन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो इसके पास P2 और इसके पास क्या है, P3 है, तो ज्यादा किसका होगा, ऑक्सीजन का ज्यादा होगा, किसका, ऑक्सीजन का। तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी देखें तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी अपने को किसकी ज्यादा मिलती है, ऑक्सीजन की ज्यादा मिलती है। तो करेक्ट स्टेटमेंट का चूज करना है तो आंसर आ जाएगा अपने पास फोर्थ। नेक्स्ट बात करते हैं, ये क्वेश्चन भी एस ब्लॉक का है। KOH is preferably use absorb CO2। KOH का यूज किसमें किया जाता है, CO2 absorb करने में किया जाता है। क्यों? क्योंकि बेटा जी KOH है जो CO2 से रिएक्शन करके बाइकार्बोनेट सोल्यूबल इन वाटर होता है, जबकि सोडियम बाइकार्बोनेट वाटर में सोल्यूबल नहीं होता। ये अपने सोल्वे प्रोसेस पढ़ते हैं। सोल्वे प्रोसेस में अपन बात करते हैं कि सोल्वे प्रोसेस के द्वारा पोटेशियम कार्बोनेट का फॉर्मेशन नहीं किया जा सकता, जबकि कैल्शियम सॉरी सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मेशन कर लेते हैं, वॉशिंग सोडा का फॉर्मेशन कर लेते हैं, जबकि K2CO3 का फॉर्मेशन नहीं किया जाता, क्योंकि KH जो इंटरमीडिएट KHCO3 बनता है वो वाटर सॉल्युबल होता है, जबकि NaH water insoluble होता है, अपन बोले पार्शियली सॉल्युबल होता है। तो अपना आंसर आ जाएगा इसमें थर्ड आंसर आ जाएगा, कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट बात करें, कह रहे ए है H2O से रिएक्शन करके NaOH देता है। क्या देता है, NaOH। बेटा याद रखना जो ऑक्साइड होते हैं, oxide, peroxide and super oxide, ऑक्साइड है वाटर से रिएक्शन करता है, क्या बनाता है, बेस बना लेता है, NaOH बना लेता है, मतलब सोडियम लेकर चले तो। परऑक्साइड है वो क्या बनाता है, परऑक्साइड NaOH बनाता है, प्लस H2O2 का निर्माण करता है, किसका, H2O2 का। सुपर ऑक्साइड जो है क्या है, सुपर ऑक्साइड वो NaOH का प्लस H2O2 का प्लस हाफ O2 का निर्माण करता है, किसका, हाफ O2 का निर्माण करता है। तो अपन बात करें ए की रिएक्शन H2O से कराएंगे तो ए कौन हो जाएगा, ऑक्साइड हो जाएगा। बाद ए को ए जो है वो एयर में प्रेजेंस में क्या बनाता है, बी बनाता है। इसके रिएक्शन करने पर NaOH plus O2 बनता है, तो कौन हो जाएगा, ये परऑक्साइड हो जाएगा। तो अपना आंसर आ जाएगा Na2O plus H2O2, ठीक है। ये आगे ये भी टूट जाता है किसमें बेटा, हाफ O2 में टूट जाता है, किसमें, हाफ H2 H2O, ठीक है। तो अपने पास आंसर आ जाएगा अपना सेकंड। नेक्स्ट बात करें अपन, which of the following a correct match with given characters. Hydration energy के लिए बात करें बेटा, हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा किसकी होगी, करेक्ट मैच पूछ रहा है ये। हाइड्रेशन एनर्जी तो उसकी ज्यादा होगी जब क्या हो, साइज स्मॉल हो, क्योंकि हाइड्रेशन एनर्जी क्या होती है बेटा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, क्यू बाई आर के। Hydration energy Q by R के, चार्ज ज्यादा, चार्ज तो यहाँ सेम है, तो आर कम होना चाहिए, आर कम होगा तो हाइड्रेशन एनर्जी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया अपना, रॉन्ग हो गया। डेंसिटी के लिए बात करें, सेकंड ग्रुप में डेंसिटी का ऑर्डर क्या आता है बेटा, सेकंड ग्रुप में डेंसिटी का ऑर्डर देखिए, beryllium, magnesium, calcium, strontium and barium होता है। यहाँ क्या होता है, कैल्शियम इसके आगे और ये इसके पीछे चला जाता है, तो ऑर्डर क्या आता है इसमें, कैल्शियम का सबसे कम, फिर मैग्नीशियम, फिर बेरिलियम, फिर स्ट्रोंशियम एंड फिर बेरियम होना चाहिए। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि बेरिलियम का डेंसिटी कम है किससे, मैग्नीशियम के, तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो गया, रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो बेरिलियम में अच्छी बाइंडिंग कैपेसिटी होती है, इसलिए ये स्टेटमेंट भी अपना रॉन्ग हो गया। यहाँ बात करें बेरिलियम की ज्यादा, फिर मैग्नीशियम की, और फिर सबसे कम की कैल्शियम की कम और स्ट्रोंशियम की ज्यादा है, तो ये थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला ऑप्शन है, तो इसमें ध्यान देना, तो आंसर आ जाएगा अपना fourth. Which of the following statement is incorrect? IE of helium is maximum in all element. बिल्कुल सही बात है, पूरी पीरियोडिक टेबल में अगर देखा जाए तो मैक्सिमम आईपी अपने को किसकी मिलती है बेटा, हीलियम की मिलती है। सेकंड बात करें, EA of chlorine is maximum in all atom. अगर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की बात करें तो सबसे ज्यादा पूरी पीरियोडिक टेबल में किसकी मिलती है, क्लोरीन की मिलती है, तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। EN of fluorine is maximum in all elements. EN की बात की जाए, EN of fluorine, fluorine की EN भी मैक्सिमम मिलती है, ये स्टेटमेंट भी अपना बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट बात करें, size of aluminium is less than gallium, ये स्टेटमेंट अपना रॉन्ग हो गया बेटा। अगर साइज की बात की जाए, बोरोन, गैलियम, Aluminium, indium and thallium. ये साइज का ऑर्डर मिलता है अपने को, क्योंकि ड्यू टू यहाँ पर कौन सा फैक्टर लग जाता है, वैसे तो इनका ऑलमोस्ट सेम मिलता है, फिर भी यहाँ पर ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन के कारण, किसके कारण, ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन हिंदी में बोलते हैं संक्रमण संकुचन के कारण ये इनकी साइज गैलियम की हल्की सी स्मॉल थोड़ी सी छोटी हो जाती है किससे, एल्यूमिनियम की तुलना में। नेक्स्ट बात करें, the correct order of atomic radii is, atomic radii के लिए अगर अपन करेक्ट ऑर्डर देखें, देखो बेटा ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया, क्यों, जर्कोनियम एंड हाफनियम की ऑलमोस्ट सेम मिलती है, जबकि यहाँ बात करूं तो यहाँ अपने को जिंक की ज्यादा मिलती है, कॉपर की ज्यादा मिलती है, तो ये स्टेटमेंट भी अपना क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। यहाँ साइज की बात की जाए, यहाँ रॉन्ग क्यों हो गया, ये यहाँ पर आएगा और ये यहाँ पर आएगा, स्कैंडियम से क्रोमियम की ओर जाने पर साइज क्या होती है, डिक्रीज होती है, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट बात करते हैं, select equation having endothermic step. देखो बेटा ये ई ए सेकंड है, तो ये कैसा आएगा, एंडोथर्मिक आएगा, जबकि ये कैसा होगा, एक्सोथर्मिक होगा, ये कैसा होगा, एंडोथर्मिक होगा, क्योंकि इनर्ट गैस के लिए ये कैसी होती है, एंडोथर्मिक होती है। ये E I P second, I P third है, तो ये भी कैसा होगा, एंडोथर्मिक होगा, तो अपना आंसर आ जाएगा A C and D. A C and D किसमें है, सेकंड में है, तो ये अपने जो सिंगल चॉइस क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हुए। नेक्स्ट अपन देखते हैं इंटीजर्स हैं अपने पास, अपने पास तीन इंटीजर आए हुए हैं, उनके लिए बात कर लेते हैं। पहला इंटीजर है number of amphoteric oxide out of N two O, N A two O, M G O, A L two S N O two and B E O and calcium. तो ये तीनों ही एम्फोटेरिक है। एम्फोटेरिक की डेफिनेशन क्या लिखते हैं बेटा, जो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से रिएक्शन करते हैं, तो इसमें आंसर आ जाएगा अपना जीरो थ्री आंसर आ जाएगा, कौन सा, aluminium S N and B O. Next बात करते हैं, the difference in the electronegativity of two atoms when the percentage ionic character की 19.5% हो। इसका एक फॉर्मूला लिखते हैं बेटा, percentage ionic character equal to होता है 16 delta E N plus 3.5 delta E N का होल स्क्वायर। यहाँ पर कितनी वैल्यू रखें, थर्टीन, सिक्सटीन एंड 3.5 को ऐड करते हैं तो 19.5 आता है, मतलब यहाँ पर वन वन रख दे अपन, वन वन रख देंगे तो डेल्टा ई एन कितनी आ जाए अपने पास, 1 आ जाए, ठीक है। तो क्या आ जाएगा अपने पास 19 पॉइंट, अगर मैं यहाँ 1 रखता हूँ तो ये 16 प्लस 3.5 इक्वल टू कितना आ गया, 19.5 आ जाएगा, कितना 19.5 आ जाएगा। तो अपन डेल्टा ई एन की वैल्यू कितनी रखेंगे बेटा, यहाँ 1 रखेंगे, कितने रखेंगे 1 की, ताकि करेक्टर कितने आए 19.5 आए। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इसमें, Out of beryllium, magnesium, calcium, strontium and barium, number of element which do not impart the colour of the flame is, कौन से कौन से जिनकी आईपी ज्यादा होती है वो क्या नहीं देते बेटा, फ्लेम टेस्ट को रिप्रेजेंट नहीं करते। तो यहाँ बात करें कौन कौन नहीं रिप्रेजेंट करते, beryllium and magnesium. S block में अगर देखी जाए बेरिलियम और मैग्नीशियम की आईपी बहुत ज्यादा होती है, इसलिए फ्लेम टेस्ट रिप्रेजेंट नहीं करते। तो अपने आंसर आ जाएगा यहाँ पर जीरो टू, मतलब बेरिलियम और मैग्नीशियम फ्लेम टेस्ट रिप्रेजेंट नहीं करेंगे। ये अपना JEE Main का पेपर था।
Dear students, we will discuss about the mid-session DTS main paper. Questions अपने पास है। KClO3 is made in the following sequence of reaction. What mass of Cl2 is needed to produce 1 kg of KClO4? एक kg KClO4 का फॉर्मेशन करना है तो Cl2 के कितने मास की रिक्वायरमेंट है। रिएक्शंस को देख के हमें लगता है कि रिएक्शंस जो है सीक्वेंशियल रिएक्शंस है और रिएक्शंस को देख के लगता है अनबैलेंस्ड रिएक्शन है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इस रिएक्शंस को क्या करेंगे, बैलेंस करेंगे। तो अगर इस रिएक्शंस को बैलेंस करें तो सबसे पहले हमने लिख दिया Cl2 plus 2KOH। देखना Cl2 plus 2KOH equal to KCl plus KClO3 KClO plus H2। यहां देखना ये रिएक्शन बैलेंस है, 2 क्लोरीन बैलेंस है, 2K balance है, H2 और O balance है। ओके, अब सेकंड को बैलेंस करते हैं तो अपने पास 3 KClO है, 3 KClO। इसको जब डिकम्पोज हो रहा है तो क्या बना रहा है, KCl और KClO3 बना रहा है, तो 2 KCl बन जाएगा प्लस KClO3 बन जाएगा। अगर इसको देखना बैलेंस है क्या, पोटेशियम बैलेंस है, क्लोरीन 2 और 3 बैलेंस है, ऑक्सीजन 3 बैलेंस है, ये भी बैलेंस है। अगर हम KClO3 की रिएक्शंस आगे करवा रहे हैं तो KClO3 में 4 KCl है, इसको रिएक्ट करवा रहे हैं 4 KCl, तो अपने पास बन रहा है 3 KClO4 plus KCl। ये रिएक्शंस अपने पास बैलेंस हो गई। चेक करो रिएक्शंस बैलेंस है। अब इस रिएक्शंस को सोल्व करना है, इस क्वेश्चन को सोल्व करना है, तो हमारे पास Cl2 से किसका फॉर्मेशन होना चाहिए, KClO4 का फॉर्मेशन होना चाहिए। इस इक्वेशन को आप 12 से मल्टीप्लाई कर दो और इस इक्वेशन को 4 से मल्टीप्लाई कर दो, तो अपने पास जो ये सीक्वेंशियल रिएक्शंस बन जाएगी वो अपने पास बन जाएगा 12 Cl2 plus 24 KOH equal to अपने पास बन जाएगा 21 KCl plus 3 KClO4 plus 12 H2 plus 12 H2, ये रिएक्शंस लग बैलेंस रिएक्शंस हो जाएगी और ये रिएक्शंस अपने पास बन जाएगी। हमें अमाउंट ऑफ Cl2 पूछा है तो amount of Cl2, amount of Cl2 कितना हो जाएगा 12 divided by 3, 12 divided by 3 mole of this, thousand upon thousand upon 138.5 molar mass of KClO4। Mass calculate करना है Cl2 का, तो कितना मास मोलर मास हो गया 71। यहां से अमाउंट ऑफ Cl2 W calculate करते हैं तो अपने पास आ जाएगा 2.05 kg और आंसर कितना हो जाएगा 2.05 kg, ये आंसर हो जाएगा। Okay, mid session DTS first, इसमें हम वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस, ऑल कॉन्सेप्ट और एटॉमिक स्ट्रक्चर को डिस्कस करेंगे। First of all 12 questions. The radius of which of the following orbit is same as the radius of second Bohr orbit of hydrogen atom. Hydrogen atom में सेकंड बोहर ऑर्बिट की रेडियस जो होगी r is equal to 0.529 n square by z से रिप्रेजेंट करेंगे। हाइड्रोजन एटम के लिए r is equal to 0.529 divided by कौन सी ऑर्बिट है हाइड्रोजन एटम के लिए second Bohr orbit. Second Bohr orbit means 2 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 1, तो r is equal to 0.529 multiply by 4। Dear students, इनके लिए चेक करें तो हमारे पास इधर 4 की वैल्यू क्या रहनी चाहिए, रिमेनिंग रहनी चाहिए। फोर्थ ऑप्शन के लिए चेक करते हैं तो r is equal to 0.529 into n square by z, there is the r is equal to 0.529, n की वैल्यू कितनी है फोर्थ ऑर्बिट के लिए 4 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4। तो dear students r is equal to 0.529 into 16 divided by 4, तो ये कितना हो जाएगा 4। तो r is equal to 0.529 multiply by 4 as so that fourth orbit of B plus 3 same radius as the second orbit of hydrogen atom. Next, Hydrogen atom in the ground state are excited by the monochromic light radiations of wavelength, monochromic light radiations of wavelength lambda. The resulting spectrum consists the maximum 10 different spectrum line. The wavelength of the lambda is maximum spectrum line कितनी मिल रही है? मैक्सिमम स्पेक्ट्रम लाइन अपने पास 10 मिल रही है। 10 स्पेक्ट्रम लाइन मिल रही है, इसका मींस इलेक्ट्रॉन कहां से कहां जंप हुआ है? मैक्सिमम स्पेक्ट्रम लाइन में इलेक्ट्रॉन जो जंप हुआ है रिजल्टेंट स्पेक्ट्रम में वो 5 से 1 में जंप हुआ है, तभी मैक्सिमम स्पेक्ट्रम लाइन कितनी मिलेगी? 10 मिलेगी। ओके, तो अब यहां से इलेक्ट्रॉन जब एक्साइटेड स्टेट में गया होगा तो कहां से गया होगा? फर्स्ट ऑर्बिट से फिफ्थ ऑर्बिट में गया होगा। तो इसके लिए कितनी वेवलेंथ की रिक्वायरमेंट रही होगी? 1 upon lambda is equal to R H Z square one upon N one square minus one upon N two square. Dear student, there is 1 upon lambda is equal to R H into 1 का स्क्वायर इंटू 1 बाई 1 का स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 5 का स्क्वायर। यहां से अगर हम लेमडा डिटरमाइन करते हैं तो लेमडा की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 949.6 अंगस्ट्रोम अपने पास लेमडा की वैल्यू आ जाएगी। Okay students, dear students, next find out the orbital angular momentum of an electron having quantum number n equal to 3, n equal to 3, L equal to 2, m equal to 0, s equal to minus half, means there is 3d z square orbital and 3z square L is equal to 2 हो गया। एंड ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम जो होता है, ऑर्बिटल, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम जो होता है अपने पास, ये होता है under root L into L plus one H upon two pi. And L की वैल्यू अपने पास कितनी होगी? 2, under root two into two plus one, H upon two pi को क्या लिख सकते हैं? एच बार। तो ये हो जाएगा अंडर रूट सिक्स एच बार, ये वैल्यू अपने पास आ जाएगी। कौन सी वैल्यू करेक्ट हो जाएगी? थर्ड वाली वैल्यू करेक्ट हो जाएगी। Okay students, next, the volume of 0.1 m HCl required to react completely with 1 gram mixture of Na2CO3 and NaOH3 containing equimolar amount of 2. जो अपने पास NaH वन ग्राम अपने पास मिक्सचर है, इसमें अपने पास Na2CO3 और जो अपने पास NaHCO3 है, इसका इक्विमोलर मिक्सचर, इक्विमोलर मिक्सचर में से ये अपने पास one upon one zero six gram हो जाएगा, ये इसके मोल हो जाएंगे वन माइनस एक्स अपॉन ये हो गया अपने पास 84। यहां से एक्स को हम सोल्व करते हैं तो x is equal to zero point four four gram हो गया, तो Na2CO3 कितना हो गया 0.44 ग्राम, और अपने पास NaHCO3 कितना हो गया 0.56 ग्राम। अगर इसकी रिएक्शन Na2CO3 plus NaHCO3 दोनों की रिएक्शंस अगर HCl के साथ करवाई जाए, HCl के साथ करवाई जाए तो इन दोनों के जितने इक्विवेलेंट होंगे HCl के सेम इक्विवेलेंट होंगे। इसका इक्विवेलेंट हो जाएगा W upon E, W1 upon E1 plus W2 upon E2 equal to NV equivalent हो जाएगा। W इसका कितना हो गया 0.56 ग्राम हो गया, और इसका कितना हो गया equivalent mass, equivalent mass 106 divided by 2 हो जाएगा, प्लस 0.44 ग्राम हो गया। इक्विवेलेंट मास है वो कितना हो जाएगा 84 ही हो जाएगा। N is equal to 0.1 M utilize हो जाएगा, 0.1 इंटू V utilise हो जाएगा। यहां से V को सोल्व करेंगे तो V is equal to कितना हो जाएगा 1 नियर अबाउट 156 ml answer आ जाएगा। तो नियर अबाउट कौन सा हो जाएगा 156 ml। तो अपने ये, अपने पास ये आंसर हो जाएगा। Okay dear students, how many ml of 0.05 m KMnO4 are required to oxidize 2 gram of FeSO4 in the dilute solution? अपने पास FeSO4 है, वो अगर रिएक्ट करता है KMnO4 के साथ, तो एसिडिक मीडियम अगर होता है तो अपने पास Fe plus two किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, Fe plus three में कन्वर्ट हो जाएगा, MnO4 minus Mn plus two में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके सेम इक्विवेलेंट इसके इक्विवेलेंट के साथ रिएक्ट करेंगे। इसका अपने पास जितना W upon E होगा उसका इतना NV की रिक्वायरमेंट होगी। इसका W कितना हो गया 2 ग्राम ऑफ FeSO4, इसका हो गया 152। यहां से N अपने को कैलकुलेट करना है, M की वैल्यू कितनी होगी 0.05, N factor कितना हो गया 5, और V अपने पास यहाँ लीटर में अपने को मिल जाएगा। इस V को 1000 से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो V is equal to अपने पास हो जाएगा 52.63 ml में अपने पास आंसर आ जाएगा, नियर अबाउट अपने पास ये वाला आंसर आ जाएगा। Okay dear students, 36.5% W by W HCl has density equal to 1.2 gram per ml. The molarity capital M and the molality small m respectively. First of all, 36.5% W by W HCl solution. इसका मीनिंग ये हो गया कि 36.5 gram HCl present in 100 gram of solution, 100 gram of solution means ये भी बोल सकते हैं कि 36.5 gram HCl present in 63.5 gram of solvent, और हम इसकी मोलैरिटी एंड मोलैलिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। First of all capital M calculate करते हैं तो W upon MW और V किस में होना चाहिए, लीटर में होना चाहिए। तो capital M is equal to 36.5, 36.5 volume अपने पास कितना हो जाएगा, D is equal to M by V, तो V is equal to M upon D। Mass किसका होना चाहिए, सॉल्यूशन का, 100 अपॉन 100 ग्राम अपॉन डेंसिटी कितनी है, 1.2 ग्राम पर ml। तो अपने पास वॉल्यूम किसमें आ गया, ml में आ गया, 100 अपॉन 1.2 इंटू 1000। इसे सोल्व हम करेंगे तो capital M is equal to कितना हो गया, capital M is equal to अपने पास हो गया 12 एम। स्मॉल एम अगर डिटरमाइन करते हैं तो स्मॉल एम में अपने पास W upon M W and W किसका होना चाहिए, सॉल्वेंट का होना चाहिए, वो भी किसमें, केजी में होना चाहिए। तो small m is equal to W कितना हो गया, 36.5, मोलर मास भी 36.5, और अपने पास सॉल्वेंट का मास कितना हो गया, सॉल्वेंट का मास हो गया 63.5 डिवाइडेड बाय 1000। तो हमारे पास यहाँ small m is equal to आ जाएगा 12 के बाद 15.7 आ जाएगा। तो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा? 12 तो ये हो गया और 15.7 ये हो गया, तो अपने पास फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Okay students, KClO3 plus H2SO4, KHSO4 plus HClO plus ClO2 plus 2H2, equivalent mass of the KClO3। KClO3 का इक्विवेलेंट मास डिटरमाइन करना है। यहाँ क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस फाइव है, इधर क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन है, इधर क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर है। तो एक बार क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव से प्लस सेवन में चली गई, तो इक्विवेलेंट वेट जो हो गया, इक्विवेलेंट वेट एक बार कितना हो गया, मोलर मास डिवाइडेड बाय 2, और एक बार प्लस फाइव से प्लस फोर में चला गया तो मोलर मास डिवाइडेड बाय 1। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Okay students, 10 gram CaCO3 is completely decomposed into the X and CO. X is passed into the aqueous solution containing 1 mole of sodium carbonate. What is the number of mole of sodium bicarbonate? First of all, CaCO3 है वो डिकम्पोज होता है अपने पास CaO solid plus XCO2 gas. इस CO2 को X दिया है, अगर इसका अपने पास 10 ग्राम है तो ये 0.1 मोल है, 0.1 मोल है तो अपने पास CO2 का कितना मिलेगा, 0.1 मोल मिलेगा। अगर CO2 को Na2CO3 के सॉल्यूशन में पास करेंगे, Na2CO3, तो H2O plus CO2 ये मिलके अपने पास बनाएगा 2 NaHCO3, ये अपने पास बनाएगा। अगर CO2 का अपने पास 0.1 मोल होगा तो इसका कितना मिल जाएगा, 0.2 मोल ऑफ NaHCO3 formed हो जाएगा। तो आंसर कितना हो जाएगा, 0.2 मोल ऑफ NaHCO3 का फॉर्मेशन हो जाएगा। Okay, a mixture of NH3 gas and N2H4 gas is placed in a sealed container at 27 degree centigrade and 0.5 atm. After complete decomposition of NH3 and N2O4, N2H4 at two ninety nine twenty-seven degree centigrade, the total pressure is reached to zero four point five atm. The percentage of NH3, अगर पहले NH3 है अपने पास तो NH3 गैस इस तरह से डिकम्पोज हो जाएगा, NH3 gas 2 NH3 gas equal to कैसे होगा, N2 gas plus 3 H2 gas, इस तरह से अपने पास डिकम्पोज हो जाएगा। N2H4 डिकम्पोज होगा, N2H4 gas equal to N2 gas plus two H two gas. First अपने पास इसका एक्स रहा होगा प्रेशर, तो इसका अगर अपने पास एक्स प्रेशर रहा होगा तो ये कितना आ जाएगा अपने पास एक्स बाई टू आ जाएगा, और ये अपने पास थ्री एक्स बाई टू ऑब्जर्व होगा। ये अगर वाई रहा होगा तो ये अपने पास कितना मिल जाएगा, वाई मिलेगा फाइनली, और ये कितना मिल जाएगा, टू वाई मिल जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करते हैं तो पहले 4.5 एटीएम पे था, लेकिन डिकम्पोज कितने पे हुआ था, डिकम्पोज हुआ था 927 डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो मैं ये से बोल सकता हूं तो ये अपने पास x by two and three x by two equal to, पहले जो अपने पास x प्लस वाई जो रहा होगा स्टार्टिंग में, अपने पास x प्लस वाई जो रहा होगा वो अपने पास x प्लस वाई रहा होगा वो 0.5 इंटू फोर टाइम, क्योंकि टेम्परेचर 4 टाइम इंक्रीज किया होगा तभी तो अपने पास इतना बना होगा। उसके बाद हम बोल रहे हैं कि अपने पास जो न्यू वॉल्यूम आया है three x x by two plus three x by two, कितना वॉल्यूम हो गया two x, two x plus three y, two x plus three y, ये अपने पास आ गया 0.45 एटीएम। यहां से परसेंटेज कैलकुलेट करते तो ये नियर अबाउट 75% अपने पास आ जाता है। ओके डियर स्टूडेंट, तो 75% का मतलब 1 number. Dear students, 0.7 gram Na2CO3 dot XH2 were dissolved in water and volume of solution made up to 100 ml. 20 ml of this solution required 19.8 ml N by 10 HCl for complete neutralization. Value of X. First of all, we will calculate the molarity of solution. Molarity of solution हो जाएगा 0.7 upon molar mass of Na2CO3. Molar mass of Na2O3 हो गया 106 plus 18 x हो जाएगा इनटू अपने पास वॉल्यूम कितना ml बनाया अपन ने, वॉल्यूम अपन ने बनाया है 100 ml, 100 divided by 1000, ये अपने पास इस सॉल्यूशन की मोलैरिटी होगी। इस सॉल्यूशन की मोलैरिटी में हम लोग इसकी रिएक्शंस करवा रहे हैं। Na2CO3 dot XH2O अपने पास रिएक्ट कर रहा है किसके साथ, HCl के साथ रिएक्ट कर रहा है। तो जितने इक्विवेलेंट इसके रिएक्ट करेंगे उतने ही इक्विवेलेंट इसके रिएक्ट करेंगे। इसका अपने पास N फैक्टर हो जाएगा वो 2 हो जाएगा। तो अपने पास ये हो गया 0.7 अपॉन 106 plus 18 x multiply by 100 upon 1000। Okay dear students, और इसका कितना एमएल पोर्शन यूटिलाइज कर रहा है? 20 ml पोर्शन, 20 ml पोर्शन। इसके साथ N, N कितना हो गया HCl का 1/10 इंटू 0.19.8 ml, 19.8 ml। इसको हम सोल्व करते हैं तो यहां से x इक्वल टू अपने पास कितना आ जाएगा? 2 आ जाएगा। तो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा? 2 आंसर करेक्ट हो जाएगा। Okay dear student, next, During the de-excitation of the electron from certain orbit of hydrogen atom, only 3 photons are obtained. The energies of these photons are 10.2, 12.088 electron volt and 1.88 electron. Minimum number of the hydrogen atom. मान लेते हैं अगर अपने पास एक हाइड्रोजन एटम हो तो अपने पास 1 2 3 डी एक्साइटेशन के लिए एक इलेक्ट्रॉन में जंप ऐसे हो जाए और ऐसे हो जाए। सेकंड हाइड्रोजन एटम है उसमें अपने पास जंप हो जाए, वो डायरेक्ट हो जाए। तो 3 फोटॉन्स मींस 3 स्पेक्ट्रम लाइन ऑब्टेन करने के लिए कितने हाइड्रोजन एटम की रिक्वायरमेंट होगी? 2 हाइड्रोजन एटम की रिक्वायरमेंट होगी। तो आंसर कितना हो जाएगा? 2 hydrogen atom. Okay, thank you.